और में ही हादर के बाद भारत की हूछ oughtn緊 Wolveryl! सीमा हैदर के बाद भारत की अंजू चर्चा में है जो अपने Facebook प्रेमी से मिलने पाकिस्तान पहुच गई ए लेकिन इस कहानी में एक बड़ा ट्विस्ट आया है अपने प्रेमी नसुरुला खान से मिलने पाकिस्तान पहुंची अंजू ने अपनी बेटी से बात की और उसने दो-तीन दिन में वापस लोटने की बात कही है वहीं पती अर्विंद ने पत्नी को वापस लोटने के लिए प्येम नरेंद्र मोदी से मदद की कुहार लगाई है पती ने कहा कि पत्नी अंजू को पाकिस्तान से वापस लाने में मदद करे प्येम मोदी पती ने कहा कि उन्हें उमीद है पत्नी जल्द लोटेगी सिर्फ इतना ही नहीं अर्विन अंजू को अपनाने को भी तयार है सरकार भी कुछ पदम उठाए वहां सरकार अगर वियास करती है तो जलती ऐलाने में मदद में से लिए हाँ मिलने हैं चाहिए अगर इगलर कला से गई है मालव बीना पासपोर्ड वीजा के तुस से गई है किस दूर से गई है तो उसके लिए करवाई कर से गई है अगर बीजा लेके गई है तो आप सरकार को सपोर्ड करने चाहिए तो किस तरीके से क्या बुहार लगाते हैं मैं बुहार लगा रहा हूँ बदा मंतरी से जल्द से लाना चाहिए उमधर से सरकार से बात करने के लिए अग्सान सरकार से बात करें है और अब जो कल आपकी बात हुई तो क्या बता है उमधर एक बज़े के आसपास बात हुई थी मेरी तो यहां फैमिली है कोई दीकत नह हाला कि अब अंजू के परिवार वालों से जाज एजन्सियों ने पूछताज शुरू कर दी है आई बी और सी आईडी की टीम परिवार से पूछताज कर रही है मौके पर भिवारी पुलिस और सी आईडी की टीम भी मौजूद देखी सीमा हैदर की तरहा भारत से पाकिस्तान जाने वाली अंजू के पती ने बताया अचानक गुरुवार को अंजू घर से बिना किसी से कुछ कहे चली गई थी उसे कॉल भी किया लेकिन उसने बात नहीं की, फिर कुछ दिन बात सोशल मीडिया पर उसने कॉल किया और कहा कि फोन पर नहीं सिर्फ ऐसे ही बात हो पाएगी हला कि रविवार को जब उससे बात वुई तो उसने कहा कि वो लाहॉर में अपने एक दोस्त के साथ है कुछ दिनों में वापस आ जाएगी लेकिन अंजू के पाकिस्तानी प्रेमी नसर उल्ला ने एक इंटर्व्यू में दावा किया है कि उनकी सोशल मेडिया के जरीए अंजू से दोस्ती हुई थी वे धीरे धीरे प्यार हो गया और अब दोनों साथ में जिन्दगी गुजारना चाहते हैं ऐसे में अंजू अपनी बेटी से किया वादा पूरा कर पाएगी ये देखना दिल्चस्थ होगा